आजी गुड़ीवनिंग गुड़ीवनिंग सब लोग आ गये आजी शुभांसू प्लास स्टार्ट हो चुकी है प्रशान्त निशिता मानशी, विने, किशन, चलो जी सब भी लोग आ गये हैं और जिन जिन लोगों को बुक्स मिल चुकी है बहुत बहुत बधाई और आज बुक्स का यूज होने वाला है बुक्स के मैटर पर वैसे भी मैं आपसे बात नहीं करूँगा और मेरे ख्याल से ओडियो वीडियो में आज कोई इश्यू नहीं आएगा हमारी पुरी कोशिश है एक बाग कन्फर्म कर दे ना ओडियो वीडियो में तो कोई समस्या नहीं है ग्रेट थैंक्यू तो चलो स्टार्ट कर रहे हम लोग क्लास कल जो डिस्कुर्शन किया था हाँ जी वेजनती कल जो डिस्कुर्शन किया था वो हम लोगों ने किया था किस मैटर पर मेरे ख्याल से हम लोगों ने काफी कुछ पढ़ा था NPV जो की मुख़्ी चीज है NPV और IRR दो टॉपिक पे हमको ज़्यादा मेनद करना है हाला कि हलका सा आइडिया ले लिया था Payback period का और इसके अलावा ARR का ये सब कुछ पढ़ा थोड़ी बहुत बाते पढ़ी ARR, Payback period, CFAT, Terminal Value ये सारे सब्द पहले पढ़े हुए थे मेरा काम था आपको यहाद दिलाना तो focus किस पे रहेगा? focus रहेगा NPV आज हम CA final का study material ही करने वाले है सर कौन सा study? जो आपको मिला है जो material आपको मिला है सेम कोश्चन से हमारे जो AFM है, सेम study material है हम लोग स्टार्ट करने वाले पर थोड़ा सा रुक के पहले मैं मुझे ऐसा कि आप पर मुझे विस्वास तो आ जाए कि हाँ, इस लायक हो चुके हो कि अब CA final AFM हम कर सकते हैं तो कल सायद मैंने एक ही example करवाया था उसमें मैंने IRR नहीं करवाया था अभी भी मैं IRR नहीं करवा रहा हूँ simple NPV तो स्टार्ट करने हम लोग क्लास example नमबर 2 कल किया था example नमबर 1 अब उतना बड़ा कोशन नहीं होगा लेकिन छोटा सा कोशन नहीं होगा लेकिन concept है, हमें NPV अच्छे से समझना पड़ेगा NPV पड़े कोशन है, example नमबर 2 cost of project है rupees 90,000 rupees 90,000, sorry rupees 1 lakh करो, इसको दिक्कत ही नहीं होना EFAT, तीनी साल का project पहले साल आएगा 50,000 फिर आएगा 40,000 और फिर आएगा 60,000 cost of capital 10% calculate NPV बहुत कुछ सीखना है भाई, सीखना है बहुत कुछ सीखना है NPV निकालना है और कोई है जो मुझे बता सकता है कि NPV कितना आएका निकालो आराम से, सर फैक्टर से कर रही है फैक्टर से मत करो, डिवाइड वाले से भी कर लो तो चल जाएगा NPV आप लोग निकाल कर बताओ कि NPV निकाल कर बता रहे हो आप लोग तन इसके का अंसर है 23591 23591 के आसपास मान लो आपने NPV निकाल लिया और आपका NPV आ गया 23591 23591 सभी का आंसर है सर इसमें सीखने वाली क्या बात थी सीखने वाली बात अब आने वाली अब भी कुछ सीखने वाली नहीं थी सभी बच्चों का सही आंसर है ऐसा नहीं है और हो भी नहीं सकता गलत सब कि सब समझदार है सब 23550 सही है कि गलत अगर फैक्टर लेकर किया होगा तो हो सकता है 23550 आ जाए मुझे एक्जेक्टली नहीं मालूम पर सारे बच्चों का आंसर 23591 आ रहा है ठीक है सक्षे यस अब सुनो अब काम की चीछ अब सुनना है बात आखिर ये NPV है क्या और को कोशन सुनो कोशन अब मैं आपसे कोशन अब आप समझने वाली बात है अब सब लोग तयार हो जाए है तुब आंसरो फैक्टर लेकर 23 फिल्कुल सही है कोई दिक्कत नहीं है बस अब समझना मेरी बात को ठीक से कि आखिर क्या है NPV जब तक समझोगे नहीं क्यों समझा रहा है सर क्योंकि आगे आएगे सब्द मोडिफाइड आई एर आगे सब्द आएगे रियलाइजड वाई टीम तो यह सब समझने के लिए मुझे यह समझाना जरूरी है बेसिक चीज़े है यहीं से हो जाए तो बात कर था एक आपका चैप्टर है बिजनेस वैलिवेशन आगे आएगा अभी आप टाइम लगेगा जब बिजनेस वैलिवेशन वैलिवेशन निक करोगे ना बिजनेस की तब यह बेसिक चीज़े काम आई चोटी-चोटी चीज़े ठीक है यहां कुछ ड्रॉ कर रहा हूँ और मेरा यह कहना है हाँ नितिन मैंने आप ही के लिए यह किया इस पेशले तो अब सुनो मेरा यह कहना है कोई लैगिंग नहीं हो रहा कोई इस्यू नहीं हो रहा अब अब कॉंसेप्ट पे आते हैं मैं यहां कुछ ड्रॉ कर रहा मैं चाहता हूँ कि आप भी अपनी कौपी में करोगी ठीक है सर राम ठीक ठीक है सर राम हो गया और राम को क्या करना है सर राम को किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाना प्रोजेक्ट और सर प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगाना है प्रोजेक्ट में एक लाख रुपए लगाना राम को किसी प्रोजेक्ट में एक लाख रुपए लगाना है राम के पास मान लो पैसे नहीं है तो राम क्या करेगा सर राम बैंक जाएगा और बैंक से पैसे लेगा और सब बैंक से कितना रुपए लेगा बैंक से उधार लेगा एक लाख रुपए और बैंक वाला जो rate of interest चार्ज करेगा वो करेगा 10% 10% को मैं अभी cost of capital बोल रहा हूँ मान के चल रहा हूँ no tax बैंक वाले ने का कि ठीक है राम आप एक लाख रुपए ले जाए ये प्रोजेक्ट भी invest कीज़े दिक्कत नहीं है पर आपको ब्याज देना पड़ेगा और ब्याज कितना देना पड़ेगा 10% मैं मान के चल रहा हूँ no tax क्योंकि बहुत सारे बच्चे हो सकते है after tax wax की बात करें मैं अभी no tax की बात कर रहा हूँ तो राम से ये पूछा जा रहा है बैंक पूछेगा ना यार क्या पूछेगा कि राम पैसे कहां से वापस करोगी तो राम एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना रहा एर में आएगा 50,000 राम ने बैंक से ये कहा कि सुनो बैंक जैसे जब भी पैसा आएगा पहले हम आपको वापस करेंगे जितना भी आपका बनता हम आपको वापस करेंगे तो फर्स्ट येर में आएगा 50,000 सेकंड येर में आएगा 40,000 और थर्ड येर में आएगा 60,000 बस तीनी साल का प्रोजेक्ट है सवाल क्या है सर सवाल ये है कि राम एक लाक विट इंट्रेस्ट देने के बाद लाश्ट में कुछ बचे का कि नहीं बचेगा सवाल बस इतना अगर कुछ पैसा बच जाएगा लाश्ट में तो प्रोजेक्ट कर लेंगे ठीक है कितने परशंट पर पैसा उठाया है 10 परशंट यहां तक ठीक है अब इस्टार्ट करें मैं हिसाब किताब कर रहा हूँ मेरा मुझे साथ देना फर्ष्ट येर में आएगा पच्चास ज़र हमें किसको पैसे वापस करना है बैंक को तो हमने बैंक से पुछा बैंक बैंक सुनो हम अनुमान लगा रहा है हमने का बैंक यह बताईए मैं पूरा ले रहा हूँ बोड बैंक बैंक माइनस हुआ है या नहीं हुआ है मैं इसका नाम दे रहा हूँ इसका नाम दे रहा हूँ C F A T Cash Flow After Tax सोच समझ के बोलना इसमें से ये 10% इंट्रेस्ट माइनस होकर आया है या नहीं होकर आया होगा जनरली क्या होता है जनरली जब आप N P V निकालते हो मैं बारी क्यों से समझाऊंगा चीजों का है जनरली ये C F A T दिया रहता है और जब आप N P V निकालते हो तो इसमें से इंट्रेस्ट माइनस होकर आता है कि नहीं आता है सभी बच्चों का कहना है हाँ सर आता है पका नहीं आता है सर क्या बात कर रहे हो माइनस होकर आया है ना भाई साब नहीं आया यहीं तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं माइनस होकर नहीं आया सर हमें समझ में नहीं आ रहा है मैं अभी मेरी बात ठीक से समझना हो अभी मेरी बात ठीक से समझोना ये बारी क्या मुझे आपको सिखाना है बस चलो यहीं आ जाते हैं वापस आ रहा हूँ मैं वापस डिसकाउंट करने पर आता है यही तो समझाने की कोशिश करो है बिल्कुल सही आंसर दिल खुश हो गया यही समझाने की कोशिश करो हूँ बस मेरी बात ठीक से समझोगे हाँ जे सुनोगे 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 वच्चो सुनोगे सुनोगे पहले साल कितना आएगा सर पहले साल आएगा पचास हजार ठीक है सर पचास हजार आएगा और मुझे बैंक वाले को लोन देना, लोन वापस करना, मैंने का बैंक जितना भी आएगा ना मैं आपको वापस करूँगा, पहले साल वापस कर दूँगा, जो भी आएगा वापस करूँगा, अब हमने का बैंक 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 बताओ ना आपका कितना हो गया टोटल मिलाकर जाएगा और हम आप एक लाग दस जार कैसे आया ये मत पूछना एक लाग और उस पे दस परशन भी आज तो बोले हम पचास जार वापस कर देंगे रिपैमेंट तो बोलो कितना बकाया रहा बैंक वाले का 60,000 ठीक ठीक कितना बकाया रहा 60,000 फिर से बोल रहा हूँ बैंक वाले का प्रिंसीपल विट इंटरस्ट कितना हो गया था एक लाग दस जार उसमें से 50,000 वापस कर दिया तो बचा कितना 60,000 तूसरे साल फिर आया हमारे पास फिर आया मतलब आएगा अनुमाल लगा रहा है यह भगवान फिर आएगा 40,000 फिर मैं बैंक वाले के पास जाओंगा और बैंक से पुछूँगा बैंक बैंक अब कितना बकाया है तो बैंक बताएगा साथ हजार ये और 10% एक्स्ट्रा तो अब बकाया है 66,000 बैंक वाले को फिर 40,000 वापस कर दिया तो बचताओ कितना बकाया रहे गया है तो 66 माइनस 40 26,000 इस चीज के लिए भी आपको कैलकूलेटर लगता है हाँ लगता है गलत हो जाएगा तो आपका खेल गत्तम हो जाएग 66 मैं से फिर कितना माइनस कर दिय वजंती 40,000 तो कितना आ गया है 26,000 कितना बकाया रहे अब मैं है थर्ड येर डीक इंतजार कर रहा हूं भगवान पैसा आएगा और आ गया कितना आ गया है 20 इतना गया 60,000 अब 60,000 में से हमने वापस कर दिया 26,000 26,000 नहीं यार interest भी तो वापस करना पड़ेगा interest भी तो वापस करना पड़ेगा मतलब 26,000 plus 10% 28,600 विल को सही हमने वापस कर दिया 28,600 क्या अभी भी हमारे पास पैसा बच जाएगा हाँ सर 60,000 आया था बैंक वाले को 28,600 वापस कर दिया तो अभ हमारे पास बच गया है 31,400 एगरी हाँ निशिता 31,400 ठीक है 31,400 जो तनिस्क मुझे बताना जो बच्चा है 31,400 सिंबल सा कोश्चन पूछ रहा हूँ क्या बैंक वाले की हमने पाई पाई वापस कर दिया पाई पाई का मतलब इंट्रेस्ट भी वापस कर दिया और प्रिंसिपल भी वापस कर दिया क्या सारा पैसा वापस हो गया यस बोलो ना यार हाँ सारा पैसा इसमें इंट्रेस्ट भी है इसमें से interest minus होकर नहीं आया है मैं इधर से interest minus कर रहा हूँ उसके बावजूद भी हमारे पास 31,500 बच्चा agree सर ये जो पैसा बच्चा है ये तो फाइदा है हाँ भाई हम कमा कर निकल गए और कितना 31,400 इसको बोला जाता है इसका एक नाम है इसको बोला जाता है net value इसको बोला जाता है net value क्या project कर लेना चाहिए answer है yes 100% यार सब कुछ देने के बाद भी तो 31,400 बच्चा है project कर लेना चाहिए ठीक अब सुनना सुनोगे सुनोगे पर problem क्या है पैसा तो आज लगाने वाले हो और ये value कब की आई है तीन साल बात की तो क्या इसका present value निकाल सकते हो yes net value को मैं net present value निकालने की कोशिश कर रहा हूँ मतलब 31,400 discounting rate कितना है 1.10 power 3 करो कितना आ रहा 31,400 divided by 1.10 power 3 अंसर आ गया है 2,3,5,9,1 तो अब इसका नाम net value नहीं होगा अब इसका नाम होगा net present value और यह आ गया 2,3,5,9,1 वही तो चीज है यार हाँ net present value net present value को हम क्या बोलते है NPV यह है actual में कहानी और आपने तो यार आप क्या कर रहे हैं सर आप time pass कर वा रहे हो जो काम हम एक minute भी कर सकते थे उसको आप आदे घंटे पता नहीं कितना time हो 15 minutes से discussion कर रहे हो कि ऐसे हो गया bank bank और यह तो हमने 2,3 कितना आया था 591 वैसे बिटे बस यही तो मुझे समझाना है सवाल अब क्या है सुनोगे सवाल यह है कि इस NPV का मतलब यह है कि जहां से भी आपने पैसे उठाये थे क्या सब कुछ minus हो चुका होगा yes interest minus हो चुका होगा principal minus हो चुका होगा और उसके बाद हमारे पास जो value बचा होगा उसका आज का value कितना आ गया है 2,3,5,9,1 ठीक है तो question बस बड़ा simple सा question अब मैं पूछ रहा हूं यह जो CFAT आता है या interest minus होने के बाद आता है या फिर cost of capital से discounting करते है तो automatic वो interest minus हो जाता है question नहीं है answer simple है automatically minus हो जाता है जैसी अब discounting करते हैं इसका मतलब ही है कि automatic minus हो जाता है छीक है सर हाँ बस ये एक चीज़ थी मुझे समझाना था बारी किया मुझे थोड़ी सी समझानी पड़ेगी जरूरी था चले अब एक बात और पूछने जा रहा हूं फोड़ा सा और मुझे आप लोगों का साथ चाहिए थोड़ी सी बात और करने वाला तुनोगे तुनोगे बच्छो अब और साथ चाहिए जब बैंक से आप पैसे ले रहे हो बैंक से पैसे ले रहे हो कितना रुपे ले रहे हो एक लख उसका कॉस्ट कितना दिखाई दे रहा है टैन पर्शन ठीक है हाँ प्रिंसिपल भी आटोमेटिकली माइनस हो जाता एक्चुली वो माइनस एक लाक रुपे आप कॉस्ट अप मसीन करके करते हैं और भी हमको डिटेल में पढ़ेंगे अब एक्जाम्पल के थुरू मुझे थोड़ा सा समझाना मुझेल होगा पर मैं आपको समझा दूगा कि कैसे प्रिंसिपल भी हालाकि यहां से दिख रहा प्रिंसिपल भी आटोमेटिक माइनस हो गया है आप यह क्या करते हो इसको डिसकाउंटिंग करते हो और माइनस एक लाक करते हो ना आटोमेंटिक एकलाक रुपे मैंनस हो जाए हाँ दूसरी सबसे important बात जो मैं आपके साथ करने वाला हूँ सुनोगे तयार हो यस सर ये बताओ बिट्टे कि बैंक से जो आप पैसे उठा रहा हूँ हाँ सर उसको हमको last line repeat करना है last line बिल्कुल सिंपल सी है मैं आपसे बोल रहा हूँ कि क्या interest automatic minus हो चुका है yes क्या principle भी minus हो चुका है yes दोनों चीज minus होने के बाद मेरे पास 31,400 बचा जब हम इन ही को discounting करते है तो जो आया होगा PVCI वो आया होगा 1,23,591 और जैसी आप minus 1 lakh करते तो automatic principle minus हो जाता है हलाकि आप इसको cost of project का नाम देते हैं और ज़्यादा detail पढ़ेंगे हम अभी हमारा capital bursting पूरा बाग की ठीक है मैं इस topic पे आ रहा हूँ क्योंकि कल की बात मेरी अधूरी रह गए थी कल की बात ये थी हाँ जी तयार हो सुनने के लिए कल की बात cost of capital दिया है 10 percent मतलब अगर मैं बैंक वालों से एक लाख रुपया उधार लेता हूँ तो उन्हें 10 percent देना है क्या पक्का देना है क्या मैं ये बोल सकता हूँ सुनो ना bank मेरी कमाई नहीं हुई तो मैं कहां से दूँगा पैसे क्या ऐसा बुला जा सकता है नहीं क्या पक्का देना है येस आप कमाऊ मत कमाऊ आपको देना तो पड़ेगा ये तो पक्का है कि मुझे 10 percent देना ही पड़ेगा यहां तक ठीक है येस तो जब हम discounting करते है और इधर से जो पचास चालिस साथ हजार जो आएगा क्या वो पक्का आएगा कि फिर इसमें रिस्क हो सकता है फिर से important बात जो पचास जार चालिस जार साथ हजार आने वाला है वो पक्का पक्का आएगा कि कम जादा हो सकता है क्या इधर ऐसा हो सकता कि कम ज्यादा इधर नहीं हो सकता इधर तो दे नहीं पड़ेगा पर क्या इधर कम ज्यादा हो सकता हाँ सर इधर जो है वो रिस्क है रिस्क yes, इधर risk है कमज़्यादा हो सकता है लेकिन इधर risk नहीं है यह तो हमको दे नहीं है बैंक वाले को inflation पे मैं आ रहा हूँ पक्का inflation की तो अभी मैं बात नहीं कर रहा हूँ इधर तो इधर पक्का नहीं पता नहीं कि आएगा कि नहीं आएगा तो जब हम discounting करते हैं न सुनो बच्चो सुनो सुनो discounting करते हैं न तो हम 10 PERSON से discounting नहीं करते हैं थोड़ा सा ज़्यादा लिकर चलते हैं risk है ना भाई तो risk है तो return भी तो ज़्यादा चाहिए तो हम 10 PERSON नहीं लेते हम कुछ adjust करते हैं और मन से लिख रहा हूँ, हम डिस्काउंटिंग किसने कर से करते हैं, 13% से, ठीक है, it means cost of capital 10% actual में require rate of return 10% नहीं होता, उससे थोड़ा सा हम ज़्यादा लेकर चलते हैं, margin लेकर चलते हैं, सर ठीक है, यहां तक बात समझ में आ रहे हैं, important कुछ कहने जा रहा हूँ, अगर यह सब करने के बाद, NPV, 0 आ जाता है, मतलब, बैंक वाले को देना है 10, पर हमने कर 10 नहीं, हमको कम से कम 13 चाहिए, और 13 परसन से डिस्काउंटिंग किया, जो चाहता था, वो मिल गया, उसके बाद, मेरे पाद 0 आ गया, अगर यह 0 आ गया, जवाब देना, अगर यह 0 आ गया, तो बताइए, हम कितना परसन्टेस कमा रहा है, अगर हम 13 परसन से डिस्काउंटिंग कर रहा है, और NPV 0 आ गया, तो बताइए कितना percentage कमा रहा है हम इस project से IRR है वैसे पर बिना वैसे भी समझ सकते हो बिना IRR जब मैंने 13% से discounting किया और सब कुछ करने के बाद NPV positive नहीं आया 0 आ गया तो total मिलाकर यहां से इधर तो 10 देना है तीन extra आ रहा है 10 देना है पर 13% क्या project accept कर लेना चाहिए क्या project हम लोगों को accept कर लेना चाहिए हाँ या नहीं सर डिसकाउंटिंग किस से कर रहा है डिसकाउंटिंग में इस से करो अभी इसको भूल जाओ एक मिनट के लिए आप 10% से परेशान हो ना है मैंने का 10% को भूल जाए मेरा required rate of return है 13% कोई हिंदी में बता थे require rate of return का मतलब क्या है require rate of return का मतलब हमें चाहिए 13% और NPV zero आया इसका मतलब क्आ हमें मिल रहा है 13% धी तो बात हुई हमें चाहिए 13% और मिल भी रहा है 13% तो क्या हम लोगों को project कर लेना चाहिए 13% कमाई तो बहुत सारी बच्चे कल मुझे जवाब दे रहा थे सर एनपी भी जीरो है तो नियूट्रल है प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए ऐसा बहुत सारी बाते हो रही थी उस समय मैंने बारिक्या नहीं समझाया था आपको अभी भी पूरी तरह से आप नहीं आओगे जब मैं आरे डियार करवाँगा रिस्क हाँ जितना चाहते थे आरे डियार करवाँगा रिस्क एजिस्टे डिसकाउंटिंग रिट तब हम बहुत सारी बाते करेंगे ठीक है जी ठीक है सर तो कहानी खतम करें अब हम लोग आगे बढ़ है एन पीवी के विसे में और भी बाते करनी है ऐसा नहीं कि पर एक साथ अभी में सारी बाते करनूंगा ना तो आप लोग भी परिशान हो जाओगे यहर सर टॉपिक तो श्टार्ट करेंगे एक काम करते टॉपिक श ज़रुत पड़ेगी मैं आपको समझाते जाओंगा तो जब तक कैपिटल बस्टिंग खतम होगा ना आप बिलकुल एक्सपर्ट हो चुके होगी ठीक है अब भी एक चीज बाकी रहें एन पीवी में अब मुझे मैंने टोटल मिलाकर दो एक्जांपल आपको दे दिये दो एन पीवी के और दो एक्जांपल मुझे करवाने एन पीवी बोलो या प्रोजेक्ट बोलो फिर आई एर आर समझाना है और फिर हम इंफ्लेशन करने वाले इंफ्लेशन इन कैपिटल बस्टिंग किसीने इंफ्लेशन का नाम लिया था आज वोई टॉपिक होने वाला है चलो जी एक्जांपल एक्जांपल नमबर थार्ड इसमें कुछ नहीं था इस एक्जांपल में बस यह समझाने की कोशिश कर रहा था कि यह क्या है करके चलो जी एक्जांपल नमबर थ्री बी एन पी भी पे होगा एक्जांपल नमबर फॉर भी बैसे होगा चोटे चोटे रहे प्रोजेक्ट ए प्रोजेक्ट बी कोश्ट मेरे साथ सथ लिखना भाई यह सारी चीजे काम आने वाली हैं आपके एक लाक और एक लाक बीस जार ठीके सरा कि एफ एटी चलो मैं निकाल कर दे दिया सी एफ एफ एटी कैश फ्लो आफ्टर टेक्स जो लाश्ट में लगता ना वह चीज सर सी एफ एटी कितना आएगा इससे 28,000 पर एन और सर इससे कितना है 27,000 पर एन लाइफ फाइव यर्स 80 यर्स पास साल और आठ सा और सेलवेज भी डाल देता हूँ सेलवेज 10,000 पर पंद्रह जार इसके साथ डिसकाउंटिंग रेट डिसकाउंटिंग रेट मैं 10 परशन नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि अभी मैंने देखा है बच्चों को जब एक्जाम होता है न तो बड़े आश्यर की बात है कि डिसकाउंटिंग रेट कोश्चन में आया होता है 15 परशन, 18 परशन अब अच्चे 10 परशन चिपका कराते है क्योंकि एक्जाम्पल में 10 परशन नहीं करके रखा था 12 परशन पर है विच प्रोजेक्ट कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए हमको टेबल बनाके करना जरूरी नहीं है टेबल बनाकर नहीं भी करोगे तो चल जाएगा मेन है कॉंसेप्ट्स प्रजेंटेशन जो है वो हम साथ में कर लेंगे प्रजेंटेशन का इश्यू नहीं है भई प्रजेंटेशन कोश्चन के साथ कर लेंगे which project should be accepted खास बत क्या है खास बत इस question में क्या है यास लाइफ एक्वल नहीं है इसका लाइफ है पास साल इसका लाइफ है आठ साल तो सी एंटर में कुछ करते थे और हम निकालते थे equivalent कुछ, equivalent करते थे नो, दोनों को बराबर करते थे, याद है कि नहीं, हाँ, life अगर different है, तो हम लोगों को कुछ काम करना पड़ता था, और हमको equalized NPV निकालना पड़ता था या equivalent NPV निकालना पड़ता था तर कैसे करेंगे तो अब मेरे साथ सत कर लीजे सबसे पहले में क्या निकालूँगा project A सबसे पहला काम होगा NPV हर साल कितना है का 28 जार into present value energy factor ले ले लेंगे plus 28,000 के साथ last में salvage कितना मिलेगा 10,000 कोई tax का चक्कर नहीं है मैं मैंनस कितना करोगे 1,000,000 दिस्काउंटिंग रेट है 12 पर्षन 1 दिवाब 1.12 1, 2, 3, 4, 5 मैं 3 डिजट ले रहाँ 0.56 say 1 GT 3.60 5 28,000 into 3.605 और 10,000 into 0.567 मैंनस क्या करोगे 1,000,000 NPV आया 6610 6610 NPV और जब जब भी लाइफ पास साल और आठ साल है तो कंपेरिजन नहीं कर सकते क्योंकि ये जो NPV आएगा वो कितने साल का आएगा पास साल का और ये जो NPV आएगा वो कितने साल का आएगा यहां कमाई कितने साल की हो रही पास साल और यहां कमाई कितने ही की हो रही है, आठ साल, तो इसको आप comparison करी नहीं सकते हैं, इसलिए हम क्या निकाला करते थे, equivalent annual NPV, फॉर्मूला क्या था, पॉर्मूला था नहीं, लॉजिक था इसके पिछे, और मुझे पूरी उमीद है कि लॉजिक आपको पता होगा, यह नहीं समझा सकता कि कैसे लॉजिक है, यह तो यार, सीए इंटर का टूटली, तो सार, 6610, divided by 3.605, equivalent annual NPV, निकालो कितना आगे, 6610, divided by 3.605, अंसर आगया, 1833, 1833, ठीक है, ऐसी किसका निकालोगी सर, ऐसी निकालेंगे, प्रोजेक्ट बी का, प्रोजेक्ट बी, उसका भी क्या निकालेंगे सबसे पहले, NPV, बोलो कितना आगया, 27,000 into, कितने साल का प्रोजेक्ट है, 8 साल, 1 divided by 1.12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, प्रोजेक्ट में कितना मिलेगा, 15,000, 15,000 का फैक्टर है, 0.404, GT, 4.968, तो 27,000 into 4.968, M plus 15,000 into 0.404, M plus MRC, minus, कितना, 1,000,000, 20,000, NPV कितना आगया, 2, 0, 1, 9, 6, equivalent annual NPV आ रहा है, 4063 मेरे कहीं calculation mistake हो रही है, क्या, नहीं सर, सहीं है, इसका क्या निकालने जा रहे हैं हम, इसका निकालने जा रहे है, equivalent annual NPV, 2,196 divided by 4.968, 2,196 divided by 4.968, आंसर आ गया है, 4065, ठीक है, अगर इस हिसाब से बोले, तो कौन सा प्रोजेक्ट को एकसिप्ट करोगे, तर आंसर आएगा, P, लेकिन कभी कभी ऐसा भी हो सकता है, कि NPV भले ही, NPV भले ही इसका जादा हो, लेकिन equivalent annual NPV इसका जादा हो सकता है, हमारे काम की चीज़ जो हमें याद रखना, हमारे काम की चीज़ यह, कौन सा प्रोजेक्ट करोगे, प्रोजेक्ट भी, प्रोजेक्ट भी सुट भी एकसेप्टेड, हमारे काम की चीज़ यह, हमेसा याद रखना है, चाहे question कहे या ना कहे, आगे आएगा, concept आएगा, और वो आएगा, optimal replacement cycle, replacement decision में एक होता है, concept, optimum replacement cycle, उसमें सब equivalent वगेरा निकालना पड़ेगा, तो आज से याद रखना, आज से हलाकी पहले से याद है आपको, पर आज से याद रखना है, कि जब भी life unequal होगी, तो हम equivalent निकाल कर ही काम करेंगे, किसी को, अगर इस formula का logic समझ में नहीं आ रहा है, तो मुझे personal message करोगे, मैं मेरा वीडियो डला हुआ है, मैं उसका link आपको share कर दूँगा, ठीक है, तो जहां जहां भी, आप ऐसा नहीं है, मेरे पास भी time थोड़ा सा limited है, अगर मैं basic से चलूँ तो मैं पूरा CA enter नहीं करवा सकता, तो जहां जहां भी ऐसा नहीं है, कि यार सर हम final में पहुँच गए, पर final में तो सर्म आ रही हमको CA enter का, बिल्कुल अगर दिखका थो, तो मुझे बोलना, मैं आपको link share कर दूँगा, मेरे वीडियो डले हुए है, या मेरे पास already video है, तो मैं आपको share कर दिया करूँगा, जहां भी जिस भी concept में दिक्कत आएगी, ठीक है जी सर, बात समझ में आगई, तो एक चीज भर याद रखना, अगर life unequal हो, कहीं लिख भी लिया करो, मैं ये चीज़े इसलिए नहीं लिखवा रहा हूँ, क्योंकि ये सब already आपको पता है, पर एक बात समझ लो, जब भी life unequal हो, तो हमको equivalent annual NPV निकाल कर ही decision लेना है, ठीक है सर, बात समझ में आगा, तो ये था मेरा example number, अब चल रहा है हम लोग, example number 4, अब का हो चुका होगा, example number 4, आजी YouTube पे मेरा पूरा FM ही upload होने वाला है, बच्चों को फायदा मिल जाए, FM जर्नरली में पढ़ाता नहीं, चलो जी, example number 4, फिर से तैयार हो, दो प्रोजेक्ट है, A और B, cost, आखरी example है, NPV का, फिर हम लोग आगे चलेंगे हैं लोग, ठीक है, ठीक है सर, कितना कितना cost, सर, cost है, मान लो कोई machinery खरीद रहा है, और cost है, मान लो, एक लाग, और एक लाग, पच्चीस हैं, ठीक है सर, life, पासल, और आठसल, पासल और आठसल, सर, क्या खरीद क्या रहा हो, मैं ये, मैं क्या खरीदने का सोच रहा हूँ, मैं एसी खरीदने का सोच रहा हूँ, air condition, कुछ सस्ते भी है, कुछ महगे भी है, जब सस्ते है, बहुत सारे एसी, तो लोग सस्ता वाला क्यों नहीं खरीदे, महगा वाला क्यों खरीदे, वज़ा क्या है, air conditioner खरीदना है, तो लोग जो है, और सस्ते भी मिलते, कुछ फाइव स्टार भी महगे भी बेशते, तो समझ भी नहीं आता, लोग सस्ता क्यों नहीं खरीदे, महगा वाला क्यों खरीदे, उसके पीछे एक तो लाइफ, और क्या चीज है, operational cost, उसका running cost, अच्छा सार, maintenance, बिल्कु सही, बिजली का खर्चा, electricity, electricity सस्ता वाला, ज़्यादा consume करेगा, हाँ daily cost, तो मैं इसको running cost बोल रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं, running cost हो गए, बहुत सारे नाम दे सकते हूं, तो सर, running cost कितना है, मेरा ये कहना है, अगर मैं सस्ता वाला air conditioner खरीदता हूं, तो मेरा running cost आएगा, 25,000 रुपए पर रहे ना, ठीक है सर, बास सही, और, और इसके अलावा, तर मेहगा वाला इसी खरीदने से, थोड़ा सा कम खर्चा लगेगा, और ये आएगा, 20,000 रुपए पर रहे ना, अच्छा, हाँ ठी, और ऐसा नहीं है, कि पाथ साल बाद, चला कर मैं बेच नहीं सकता, मैं बेच सकता हूँ, सैलवेज, क्योंकि सस्ता था, इसलिए ये 10,000 रुपए में निकलेगा, पाथ साल बाद, और भली 8 साल हो गए, क्योंकि मेहगा इसी है, तो ये मेरा 15,000 रुपए में निकलेगा, और मेरा कॉश्ट आप कैपिटल मान लो, 15 परशंट है, 15 परशंट, और मुझे बताना है, विच मसीन सुट भी परचेस्ट, विच मसीन शुट भी परचेस्ट, हाँ, अब एक बात तो है, ये आने वाला आपका रिप्लेस्मेंट डिसीजन में, जबरदस्ट यूज होने वाला इसका, क्या कहीं भी, कैश इंफलो दिया रहेगा, नहीं सर, एसी जलाने में कैसा कैश इंफलो, पैसा जा नहीं जाना है, तो किस में कम पैसा जाएगा, वो देख लेते हैं, अब डिसीजन किस पर दोगे, प्रिजेंट वैल्यो और कैस आउटलो, लेकिन उसमें भी एक समस्या है, दोनों का लाइफ क्या है, अनिक्वल है, तो अब क्या काम करोगे, आउटलो भी निकालना है, बिल्गुल सहीं, आउटलो के बेसिस पर डिसीजन दोगे, और हमको लेना है, एक्विवेलेंट एन्वल प्रेजेंट वैल्यो और कैस आउटलो, ठीक है जी, ठीक है सही, तो चलेगा, स्टार्ट करें, सब की सब बच्चे एक्सपर्ट है, मतब पढ़ाने में जो मज़ा आ रहा ना, मुझे सिरियसली, आपके सथ लाइव क्लासेस में, वो मज़ा ना मुझे रिकॉर्डिंग में नहीं आता, रिकॉर्डेट क्लासेस में तो मैं अकेला रहता हूं, मज़ा नहीं आता, मज़ा तो इसी में है यार, मुझे आपके जवाब मिलते दिल खुश हो जाता है, कि यार हाँ, मैं कैसे बच्चे को पढ़ा रहा हूं, दिल खुश हो जाता है, चलो जी, बस आपके इसी तरह से जवाब आते रहे, सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं, डिसीजन किस पे लेंगे, decision लिया जाएगा outlaw के basis में अब हम लिख रहा है calculation of present value of cash outlaw calculation of present value of cash outlaw सबसे पहला काम क्या करना है सबसे पहला काम करना है project A project A का present value of cash outlaw हमको निकालना है मेरे सासद बनाते जाएगे पीछे ना रह जाओ सर एक तो हमारा एक लाख रुपए जाएगा yes PVCO मैं मान के चल रहा हूँ tax नहीं है अगर गलती से tax दे दूँगा ना तो band बढ़ जाएगे बहुत कुछ है tax के बज़़ए यहां नहीं कर वाँगा वो question के साथ होगा सर 25,000 सर एक लाख जाएगा plus 25,000 जाएगा इतने साल तक जाएगा सर यह जाएगा पास साल तक तो 1 divided by 1.15 1, 2, 3, 4, 5 और सर लाश्ट में मिलेगा बेचने से 10 जार मिल जाएगा बेचने से और उसका factor है 0.497 GT 3.352 तो 25,000 इंटो 3.352 प्लस एक लाख माइनस 4, 9, 7, 0 1s कोई नहीं है मेरा ही calculation सबसे fast है मुझे ऐसा लग रहा 1, 7, 8, 8, 3, 0 मुझे लग रहा था कि आप लोग मुझे fast हूँ मेरा ही यह अलग बात है कि गलती हो जाए तो मैं कुछ क्या नहीं सकता तो आप बता देना मुझे और सर अब हमको क्या निकालना है अब हमको निकालना equivalent annual pvc 1, 7, 8, 8, 3, 0 विल को सही ठीक अच्छा मतलब मेरा गलत है आप ऐसा बोल रहा है कि यह दूसरे का है अच्छा बी का सौरी तो एक बात कर रहा हूँ फाल तो बाते में करता नहीं हूँ पर एक मुझे याद आ गया किस्सा इसलिए आप से बात कर रहा हूँ मेरी जो क्लासे से ना वो दिल्ली से हुई है सारी क्लासे सुन लो काम के जाथ और ऐसा नहीं है कि बहुत हम ब्रिलियन्ट इस्टूडेंट रहे होगे बड़ी मुश्किल से रोधोकर पास किये थे बी कॉम बी कॉम की मैं बात कर रहा हूँ ठीक है सर बी कॉम तो रोधोकर और सर टैन्थ में क्या था अगर मैं कहूँ कि टैन्थ में वैसे तो मुझे मैसल लेना था पर मैं उतना लंबी हिश्ट्री में नहीं जा रहा हूँ, मैं काम की बात कर रहा हूँ तो जब दिल्ली में क्लासिस होती थी, तो एक जोस था, बीकॉम के बात गया थे एक्चुली तो क्लासिस होती थी, सर पूछते थे ना, कोश्चन तो एक जोस था, कि यार, वाओ, सिये करना, और अच्छे से करना, ढंग से करना, सबसे पहली वाली लाइन में जाकर बैठते थे हम लोग, मेरे दोस्ते और में था, पहली वाली लाइन में अब हुआ क्या यार, सर कोश्चन पूछते थे, और हमारे होस उड़ गया, और साइड वाले बच्चे, सीर्राम कॉलिज के बच्चे थे, साइड वाले बच्चे इतनी स्पीट से आंसर देते थे, यार, हमज में नहीं आदा कि क्या करना है करके अब सुनो, अब सुना अदिहान से, एक दिन मैंने राद भर होस्टन में पढ़ा, राद भर पढ़ा, और सबसे सामने जाकर बैठा सर जो कल पढ़ाने वाले वो मैंने रात भर पढ़ा और सबसे सामने जाकर बैठा और जैसे ही सर ने question पूछा और सबसे पहला जवाब मेरा था सबसे पहला और इतनी खुशी हुई ना बाकी सब calculation ही कर रहा सबसे पहला मेरा जवाब और जैसे ही मैंने जवाब दिया तो सर ने reply किया कि आपका अंसर गलत है घगवान कसम उसके बाद पीछे जाकर बैठा और कभी भी इतमे साम तो ऐसा नहीं इसलिए मैंने पूछा कि ये सही है या गलत है तो मेरे ख्याल से equivalent आपने निकाल लिया होगा divide किसे करना है divide, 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 divide 3.352 178830 divided by 3.352 answer 53 350 प्रोजेक्ट बी बताओगे प्रोजेक्ट बी प्रोजेक्ट बी का निकाल लिया होगा मुझे एन पी वी बताओगे मैं पी वी सी यो बताओगे मैं पी यो पी वी सी यो नहीं निकाल रहा हूँ मेरे ख्याल से आप कहा गया होगा पी वी सी यो निसीता 53350 पी वी सी यो है पक्का पी वी सी यो तनिस्क 209843 209843 ठीक है और इसका एक्विवेलेंट एन्वल पी वी सी यो निशानत एन्पी वी नहीं बोलेंगे हम उसको पी वी सी यो बोलेंगे 209843 बिल्कुल सही है और मुझे एक्विवेलेंट बताओ यार एक्विवेलेंट 46765 46765 हाँ जी बिल्कुल सही है तो बताओ कौनसा वाला अच्छा है कौनसा प्रोजेट करना चाहिए कैस आउटलो के बेसिस पे मुझे डिसीजन दे कर बताओ ये वाला अच्छा है कि ये वाला अच्छा है कौनसा वाला प्रोजेट करना चाहिए cash outflow जिसमें कम होगा और cash outflow किसमें कम है project B में कम है तो project B should be accepted ठीक है अच्छी थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया था आगे चल रहा हूँ मैं finally खतम हमारे example जो काम काम की चीज थी वो हो गया सर अब क्या करना है जा रहा है अब हम करने जा रहा है एक topic और बचा हुआ उसको भी खतम करते हैं फिर वापस हम अपने inflation पे चलते हैं तो ठीक है सर start करते हम बात किसके करेंगे IRR IRR मेरे ख्यासे सबको पता है क्या होता है बस उस पे दो example लूँगा छोटे छोटे example और फिर हम लोग आगे चलेंगे example number कौन सा था यह example number 4 basic C चल रहा है आगे लिखो कि example number 5 example number 5 cost of project 8 एक लक कैसे अंपलोस add the end of 50 year मेरी बासन जो मैं ऐसे project में पैसा लगाने जा रहा हूं जिसमें बीच में हर साल कुछ नहीं मिलने वाला है आज real estate मान लो यार आज पैसा लगाऊंगा एक लाग की जमीन खरी दूँगा अब पाथ साल बाद बेज दूँगा ठीक है सर आज कितना लगाया एक लाग आज लगाया छोड़ दिया और उसके बाद मैं पाथ साल तक वेट करूँगा पाथ साल बाद मुझे पैसा एक साथ मिलेगा 18243 तो बताइए आपने कितने पर्षेंटेज की कमाई किया IRR निकालना IRR का मतलब आपने कितना पर्षेंटेज कमाई है That's it Internal rate of return निकालने जा रहा कैसे निकालते थे क्या करते थे कुछ यादवाद है या फिर मुझे समझाना पड़ेगा सबकुछ Internal rate of return निकाल रहा समझाना पड़ेगा दिलखुष कर दिया हाँ आप interpolation से कर सकते हो जिसको आप hit and trial method में बोलते हो या आप जो भी नाम देना हो दे दो trial and error method भी बोल सकते हो सबसे simple तरीका सबसे simple अगर मैं इस project की बात पर बिल्कुल दियान से समझाऊंगा जो चीज समझाऊंगा बस सुनना है आज कितना पैसा लगा रहे हो एक लख याद रखना कि यह बहुत ज्यादा important topic है आगे चैप्टर आने वाला है bonds security valuation bonds और उसमें बहुत ही ज्यादा जरूरत पड़ती है IRR की तो यहां तो यूज है 13% answer आ रहा है सभी लोगों का तेरा पर्षंट 13 पैसा कितना लगा रहे हूं सर एक लाघ रुपी आज लगा रहे है पैसा आएगा कितना सर पैसा आएगा कैशंटों पाच्वे साल में आएगा 184 सभी 243 तो बताओ कितना कमा रहे हो तो method number one मैं दोनों method से करवाना हूं दोनों method से करवाना हूं method number one dirty power से भी हो जाएगा dirty power से हो गया 100% हो जाएगा लेकिन मुझे दूसरा method समझाना पड़ेगा method number one है कि sir हम कितना पैसा लगा रहे है हम लगा रहे है यह सब लिखना बेटे काम आने वाला है method number one हम लगा रहे है sir 1,00,00 रुप है 13.15% तनिस का answer जो आ रहा है वो accurate नहीं आ रहा है उसकी वज़ा क्या हो सकती उसकी वज़ा यह हो सकती है कि आप hit and trial method से कर रहे है आप interpolation method से कर रहे है एक लाग रुप है कितने साल में सरफ पास साल में 1 प्लस आर 5 और कितना आ रहा होगा 1,8,4 2,4,3 एक यह तरीका है यार होता न यार एक लाग रुपिया लगाया और पाच्वे साल में 1,8,4,2,4,3 आएगा तो सर उस हिसाब से आर इस एक्वल टू 1,8,4 2,4,3 इवाइड़ बाई 1 लेक पावर 1 बाई 5 माइनस 1 और लास्ट में क्या कर देना इंटू 100 मेरे ख्याल से ये बात समझवें आती है सब दोगों के और अंसर कितना आ जाएगा 13 परशन ठीक ठीक इस मैथट का नाम क्या है इस मैथट का नाम है डर्टी पावर अब काम के चीज है अब सुनना ध्यान से क्योंके ना यार बच्चों को लाश्ट में ऐसे ऐसे डाउट साते हैं आपको विस्वास नहीं होगा कि आर ऐसे भी बच्चे पूछ सकते हैं मालू मैं क्या पूछते हैं आपको विस्वास नहीं होगा मैं भी पूछ लूँ एक बार में भी पूछ लो एक बार अगर ऐसा है किसी बच्चे ने मुझसे पूछा था इसलिए मैं सूचा चलो आपसे भी पूछ लेता हूँ पैसा कब लग रहा है एक लग अंसर देना ये जो 50,000 आएगा फर्स्ट इयर में ये कहां से आए सर माल बेचेंगे ना सर जो प्रोड़क्ट बना रहा है उसको बेचोगे तो पैसा आएगा ठीक है वो डेली पैसा आएगा कि साल के आखरी में आएगा ये लाश्ट दिन आएगा कि बेचने से डेली आएगा पैसा माल बेचने से डेली आएगा कि last day आएगा सीधा सर ये तो daily आएगा जब daily आएगा तो factor आप last day का कैसे ले सकते हो सर question ये भी आता है बच्छों का खेर वो तो आपको पता होगा चलो अब कर रहा है method number two last day आएगा daily आएगा माल जो बेची होगे आप कोई भी project करो manufacture करके बेच रहे हो तो daily आएगा तो फिर आप जो daily पैसा आएगा वो जो last day आपने तो सीधा last day का लिया factor सीधी इसी बात आप factor कप का ले रहा हो last day का जबकि पैसा जो आएगा वो तो daily आएगा तो फिर आप factor last day का कैसे ले सकते हो question बस ये था बच्छों ठीके वो एजेम्शन है एजेम्शन है capital विश्टिंग है method number present value method ये नाम यूज होगा हाँ मेभी during the race नहीं बोल रहे हैं लेकिन कहानी कुछ और है during the year आएगा during the year ही आएगा लेकिन जब हम उसको discounting करते तो first year के factor से करते है first year के end के factor से करते है तो सवाल ये है कि जब cash flow during the year आ रहा है तो factor भी during the year का लेना चाहिए ना last year क्यों factor लिया जबता है तो सवाल बस इतना है कि capital budgeting की एक assumption है कि वो हम during the day का calculation करना बहुत मुस्किल है इसलिए हम ये assume करते है कि जो भी माल बिकेगा वो year end में बिकेगा जो भी पैसा आएगा वो year end में आएगा ऐसी assumption लेकर हम काम करते है तो question ही बेकार था ये तो आपको automatic assumption ले लेना चाहिए कि last day अब सुनोगे IRR जो है IRR जो है अब मैं निकालने जा रहा हूँ present value method से अब मुझे यहाँ आपका साथ चाहिए प्लीज साथ चाहिए ठीक अब सुनना ध्यान से एक लाक मतलब एक लाक मतलब सर ये हो गया present value मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ सुनना ध्यान से इसी को मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूँ एक लाक 184 243 हाँ सर divided by 1 प्लस आर पावर फाइफ हाँ बोलो लिखा जा सकता है कि नहीं लिखा जा सकता है सर लिखा जा सकता है बस आपने इसी को दर डिवाइट किया ना हाँ इसको क्या बोला जाता है सर इसको बोला जाता है present value of cash outflow इसको क्या बोला जाता है इसको बोला जाता है सर ये cash inflow है cash inflow है लेकिन डिवाइट तो मैं इससे कर रहा हूँ ना 1 प्लस आर पावर 5 से हाँ तो सर इसको नाम तो बोलो इसका क्या है सर इसका नाम है present value of cash inflow हाँ जब CA Inter में पढ़ा था तो आपने एक बात पढ़ा होगा कि ये जो rate है ये जो IRR है एक ऐसा rate है जिस पे present value of cash outflow बराबर हो जाता है present value of cash inflow के नाम सुना है ऐसा कुछ हाँ सर ये statement पक्का पढ़ा होगा multiple choice questions है आपको इसलिए सारी मेहनच चल रही हर चीज हम देखो यार मेरी बात समझा आप यही तो IRR है बिलकुल सही यही IRR है अब मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ सुन लो मेरी बात पहले बच्चे बोलते सर थोड़ा सा slow चलोगे मेरा यह कहना क्योंकि एक ही attempt देना है हम लोगों हमको नहीं चाहिए कि यार इस बार समझ में नहीं आया तो अगली बार देख लेंगे अगली बार समझ में नहीं आया तो उसके बादा कहीं और क्लास ले लेंगे उन सब चक्रों में कोई फायदा नहीं है एक ही बार पढ़ते धंग से बढ़ते हैं और फिर कुछ भी आ जाए हम लोग तया है मुझे आपका साथ चाहिए बहले ही क्लास मुझे क्योंकि इस मन्त थोड़ा सा मेरी और एक बैच चल रही है पर जैसी बैच खतम होती है आगे से नेक्ष्ट मन से में आपकी जो क्लास 9 बजे है उसको मैं 9.30 भी कर सकता है बाद समझने की कोशिस करना है बहले ही वो 15-20 मिनट में थोड़ा सा ब्रेक लेके करूँगा एक साथ नहीं पढ़ाऊँगा कोर्स मुझे नवंबर तक आपको खतम करना कोर्स के लिए फोन आ रहे सर कोर्स नवंबर एंड तक में चे खतम करना है तो मेरी कोशिस रहे की कि थोड़ा सा जो 9 बजे का टार्गेट है उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया जाए ब्रेक देकर करूँगा ठीक है पर पढ़ाऊँगा एक चीज वो मेरी ड्यूटी है कि मैं आपको कैसे बढ़ा रहा हूँ वो मेरे लिए सबसे ज़िदा इंपोर्टन्ट है बस मुझे साथ दे दे ना मैं छोड़ूगा नहीं मुझे मालूम है एक्जाम हम छोड़ेंग नहीं चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए ठीक है सर अभी क्या करना है PVCO is equal to PVCA तो एक स्टेटमेंट अच्छा नौ बज़े से FR के लेक्चर रहते हैं क्या आपके ठीक नहीं क्लासिस तो इवनिंग में ही दिश्िख रहते है सर इर इस और इट at which PVCI is equal to PVCO या फिर NPV is equal to 0 NPV is equal to 0 या फिर PI is equal to 1 हाँ सर यह तो CN टर्मा पड़ा है बस बस बच्चों का जो कोशन आया था वो यह आया था सर आप कैसे बोल सकते हो कि IRRP PVCO is equal to PVCI आया या आएगा या आप कैसे बोल सकते हो कि सर IRRP एक ऐसा रेट है जिस पर NPV 0 है इसके पीछ लॉजिक क्या है यही तो लॉजिक है डर्टी पावर बस मैं डर्टी पावर ही को तो लिखा है अलग तरीके से लिखा हूँ डर्टी पावर को अब ट्रायल एरर में करते क्या है सर इसमें करेंगे कैसे इसमें हम future का cash flow क्या है यह हम NPV निकलने की कोशिश करें और target क्या रहेगा NPV 0 आना चाहिए ऐसा कौन सा rate लिया जाए कि NPV 0 आ जाए तो सर रेट पता करने का तरीका है क्या तरीका है लेकिन अभी मैं उन तरीकों पे नहीं जा रहा हूँ ऐसा हाँ दो rate लेने पड़ेगे पर कौन से दो rate पहला rate कौन सा लिया जाए पहला rate कौन सा लिया जाए यह हमको पता नहीं किया किया जाए ये समझ में आ नहीं रहा है तो अगर हमारे पास कुछ नहीं है हाला कि base होता है वो सब bond valuation में पढ़ने को पिलेगा पर अब एक बास समझो अगर हम लोगों कुछ नहीं पता है तो हम कोई भी एक rate assume कर लेते हैं और सबसे अच्छा rate है मेरे ख्याल से 10% हम 10% से काम करें तो पहले हमने किस से एकाम किया let assume discounting rate 10% पहले हमने 10% discounting rate से काम किया और हम क्या निकालने की कोशिश कर रहे है हम निकालने की कोशिश कर रहे है NPV और NPV कैसे निकलता है PVCI माइनस PVCO और कोशिश क्या रहेगी कि NPV क्या आजाए 0 मौडिंग नहीं होगी आप बिल्गो टेंसर मत लेजिए commitment है आपके साथ मेरा NPV क्या आजाए 0 तो सर्फ PVCI टार्गेट क्या है टार्गेट यह है कि 10 पर्षन से अगर डिसकाउंटिंग करे तो NPV 0 आजाए और भगवान से प्रात्ना करो हे भगवान 0 ला दीजिए बस वही करने वाला हम है तो सबसे पहले बोलो पैसा कितना आएगा 184 243 divided by 1.10 और पावर क्या करूंगा 1.10 नहीं है 1.10 यह दो ले रहे पावर 5 और माइनस क्या करूंगा 1 लाग और भगवान से प्रात्ना करूंगा कि 0 आजाए अगर 0 आ गया तो यही तो आई अरार है 10% तो सर 184 243 divided by 1.10 1,2,3,4,5 माइनस 1 लाग तो सर यह आ गया 14,400 14,400 मज़ा नहीं आया अब रेट कौन सा लिया जाए अब रेट कौन सा लिया जाए 10% से कम कि 10% से जादा रेट कौन सा 14,400 बिलकुल सहीं सभी का NPV आ रहा 14,400 हमारा टारगेट है 0 लाना तो सवाल है कि 10% से कम लिया जाए कि 10% से जादा लिया जाए सर 10% से जादा जितना डिसकाउंटिंग रेट बढ़ेगा जितना डिसकाउंटिंग रेट बढ़ेगा जितना कॉस्ट आप कापिटल बढ़ेगा उतना NPV गिरेगा बहुत ही बढ़िया कॉंसेप्ट है और आने वाला है जादा लेना पढ़ेगा और ये बाण्ड वैलुशन में आएका जितना रेट बढ़ेगा तो रेट कोई भी ले ले सर कौन सा ले ले जिस पे NPV 0 आजा इस 10% से जादा ही लेना पढ़ेगा बिल्कु सही कौन सा ले कौन सा रेट लूँ कि मेरा NPV 0 आजाए सर जादा ले लेते हैं कितना ले लेते हैं 15% ले लेते हैं अच्छा सर अब दूसरा डिसकाउंटिंग रेट ले रहा हूं मैं 15% और मुझे लग रहा कि पक्का जीरो आजाएगा 15% ठीक है जी 15% लिया और फिर भगवान से क्या प्रात्ना करूंगा ये भगवान NPV 0 आजाए 184243 divided by 1.15 पावर 5 minus 1 लाख 184243 divided by 1.15 1, 2, 3, 4, 5 minus 1 लाख ओहो ये तो minus में आ गया 8, 3 9, 8 9, 9 ले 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 थे 8, 3, 9, 9 बिल्कुम और हमें NPV क्या चाहिए 0 अब क्या करना पड़ेगा interpolation बोलो जब सर हमने rate लिया था 10% जब हमने rate लिया था 10% आप formula लगा के कर सकते हो formula मुझे याद नहीं रहता मैंने common sense लगा के करूँगा जब rate लिया था 10% तो सर NPV आया था कितना NPV आया था सर NPV आया था 14,400 जब हमने 10% लिया था तो NPV आया था 14,400 और सर जब rate हमने 15% लिया तो सर NPV आ गया और कितना हो गया NPV सर NPV हो गया 8,399 हाँ सर तो सर पूरी picture तो ये है कि जैसे हम rate बढ़ाए 5% से NPV में change हो गया YES कितने percent का change हुआ कितने रुपए का change हुआ 14,400 प्लस 8,399 तो सर ये change हो गया 22,799 जहां से समझ रहा अच्छा सर मतलब पहले positive NPV था positive अब positive से 0 और 0 से negative मतलब कितने रुपए का change हो गया है 22,799 मतलब सर rate के बढ़ाने से NPV गिरता है गिरता है सर लेकिन हमें इतना कम नहीं करना है सर हमें तो बस कहां तक पहुचना है हमें तक 0 तक पहुचना है इतमेंस हमें डाउन करवाना है पर कितना डाउन करवाना 14,400 से डाउन करवाना है तो हो गया IRR is equal to 10 तो लगेगा लगेगा प्लस पाच पे 22799 तो 14,400 के लिए कितना यह तो आता है यार इस पर मैं क्यों हम आपको 5 divided by 22799 into 14,400 13.16 पर्षन करेक्ट आंसे मेरे ख्याल से यह सब को आता है तो इस पर मैं महनत ना भी करूं तो चल जाएगा ना इंटर्पोलेशन करना मेरे ख्याल से यह तो सब भी को आता होगा इसको नहीं आता यह लॉजिक के साथ है 13.15 पर्षन 16 पर्षन ठीक है चल जाएगा और जिनको नहीं आता है यह तो आप फॉर्मिले से कर लिजिए फॉर्मिले से आता है जो आपको करना है फॉर्मिला भी पता एक्स मैनल यह स्लोप वाला है ना यार आपको पता इसी से एक फॉर्मिला बना आपको इस्वास नहीं होगा मालू मैं इसी से तो एक फॉर्मिला बना इंटर्पॉलेशन से मालू मैं और कों से फॉर्मिले बने है यह करते हूं ना आर एफ प्लस आर एफ माइनस आर एफ बीटा बीटाप मार्केट होता है और यहां बीटाप पॉर्मिला इसा कुछ एक्वेशन है हमारा आरहा है सीए पीम सीए पीम बना कहां से है यहीं से तो बना है सीए पीम खर जब सीए पीम करवाँ गा तब बात करूँगा अब बहुत ज़्यादा टाइम पास नहीं ठीक है सर मुझे I.I.R. के बेसिस पे कैसे डिसीजन दोगी 10 और 50 इनका कहना है किसी बच्चे का कहना है तो एक 10% rate ले लेते है और एक 15 क्यों ले ले 50 ले लेते है तो क्या आंसर यहीं आएगा आंसर यहीं नहीं आएगा आंसर नहीं आएगा अगर आपका कहना कि 13.16 करेक्ट है, करेक्ट नहीं है, आंसर तो accuracy में बोलू तो 13% है, पर ये trial and error method से approx answer आता है, और answer 0.25% इधर उधर चल जाएगा, पर gap जितना बढ़ाते जाओगे, 10 और 20 करोगे, तो answer और vary होगा, 10 और 30 करोगे तो answer और vary होगा, इसलिए कोशिस करना 5% का gap allow है, चल जाता है, variation आप ज़्यादा लोगे, तो variation ज़्यादा आएगा, आजी, important question, IRR के basis पर कैसे decision लिया जाता है, आएगा IRR इसलिए पूछ रहा हूँ, internal rate of return के basis पर कैसे decision लिया जाता है, अगर IRR जाता है, अगर किसी project में हम पैसा लगा रहा है, और उस project से कमाई है 10% के, यह हम, और हमने पैसा उठाया है, उस project से कमाई है 13% की, और हमने पैसा उठाया है 10% पर, तो यहार 10% पर पैसा उठाया है, और 13% की कमाई हो रही है, इट मिंस क्या हमको project accept कर लेना चाहिए, यस, IRR के basis पर decision कैसे लिया जाता है, अगर IRR जादा है, किस से जादा है, cost of capital से तो project को accept कर लेना चाहिए, agree, चुलो समझदार बच्चों, ऐसा है तो एक question का जवाब दे दो, गहराई से सूचना गहराई से, और जवाब दोगे, आराम से सूचके, और मैं सब को देख रहा हूं कि कितने बच्चे जवाब देते, अगर, अगर, NPV positive है, सर फिर से बोलो, अगर NPV positive है, अगर NPV positive है, तो NPV के हिसाब से क्या project कर लेना चाहिए, हाँ ना सर, अगर NPV positive है, मतलब सर 10% के हिसाब से NPV निकाला होगा, हाँ, 10% के सब से NP, cost of capital P तो NPV निकालते है, हाँ सर, 10% के सब से आपने NPV निकाला, और NPV positive है, तो NPV के सब से project कर लेना चाहिए, कितने बच्चे बच्चे सब से निकाला था 10% के, ठीक है सर, और, अगर NPV positive है, important, अगर NPV positive है, तो क्या IRR, कितने बच्चे सब से था 10% के सब से, तो क्या IRR 10% से कम आएगा, कि 10% से ज़्यदा आएगा, अगर NPV positive है, 10% पर, तो IRR 10% से ज़्यदा आएगा, कि कम आएगा, मैंने 10% पर NPV निकाला, जो की है positive, तो IRR 10 से ज़्यदा आएगा, यह कम आएगा, ज़्यदा, हाँ, बिल्कुल, एगरी, एगरी, ज़्यदा आएगा, इसका मतलब यह हो गया, इसका मतलब यह हुआ सर, कि अगर NPV के हिसाब से accept, तो IRR के हिसाब से भी accept ही आएगा, इसका मतलब यह हो गया सर, कि IRR के हिसाब से जो decision, NPV के हिसाब से decision जो आता है, वही decision, IRR के हिसाब से आता है, दोनों में कभी conflict हो ही नहीं सकता, अगर इर एक्सेप्ट तो इर के हिसाब से भी एक्सेप्ट ही आएगा आई यार आर के हिसाब से रिजेक्ट आ ही नहीं सकता क्या आप लोग सहमत हो मेरे स्टेट्मेंट से यह भगवान नहीं बोल दिया सीधे सीधे ताक्षी का भी कहना है नहीं, नो, मतलब IRR और NPV में conflict आ सकता है, अब यह कहना चाहते हो, it means NPV के हिसाब से आ जाएगा, accept पर IRR कहेगा reject, ठीक है, अभी तो मैं निकल रहा हूँ आगे, अभी इतना टाइम नहीं है, कि आप से discuss कर दू, conflict आ सकता है, दोनों से decision अलग अलग आ सकते हैं, लेकिन अगर सिर्फ एक ही project है न, तो IRR के सबसे decision आएगा, वही NPV के सब, अगर single project है तो, पर अगर दो project है, तो IRR के सबसे decision A आएगा, और NPV के हिसाब से आएगा, कि B accept करो, वह हमने पढ़ा हुआ है, C enter में, यही सारी चीज़ें पढ़ते थे, कि conflict हो सकता है, क्यों हो सकता है, क्या वज़ा है, IRR अलग बता रहा है, rank अलग हो सकती, IRR और NPV, वह हमने पढ़ लिया, लेकिन एक ही project है, एक ही project है, तो NPV अगर yes बोलेगा, तो IRR भी yes ही बोलेगा, यह आपको समझना पड़े, ठीक है, अब हमारा काम खतम हो गया, हाँ, single में yes बोला, बिल्गों सहीं बोले, single में दोनों के हिसाब से एक ही answer आएगा, लेकिन अगर mutually exclusive proposal है, एक से ज़्यादा project है, तो किसी का में A आ सकता है, और किसी में B आ सकता है, और क्यों आ सकता है, यह आपने CA इंटर में पढ़ रखा है, चलो जी, अब हम लोग start करते हैं, class, देखनो time क्या हुआ है, है, अब जितना भी हमारे पास time है, आदर घंटा है, और अब हम लोग start कर रहा है, class, और पहला topic करने जा रहा है, CA final का, inflation in capital wasting, सभी को book मिल गई होगी, क्योंकि book से हम question कर सकते हैं, आच, second, inflation, and capitalist, इन्फ्लेशन इन कापिटल वस्टिंग या इन्फ्लेशन एंड कापिटल वस्टिंग तर बुक नहीं मिला है कोई बात नहीं मिल जाएगा आज वैसे बुक की जिरुवरत नहीं पड़ीगी मैंने गाना कि अभी जो है जो क्लासेस है आज बेसिक्स मुझे समझाना इन्फ्लेशन एंड कापिटल वस्टिंग बस इतना बता हो क्या ये टॉपिक आपके सी एंटर में था ये इंटर का तो मेरा वीडियो ड़ला यूट्यूब में जूट तो आप बोल नहीं सकते हैं हाँ जी बुक्स के मैटर पे मैं बात नहीं करूँगा मेरा सिंपल सा कोश्चन है बुक्स के मैटर पे मैं आपके क्लास के बाद बात कर लूँगा क्या इंफलेशन कापिटल बस्टिंग में सिये इंटर में था यह नहीं था सर मान के चलो नहीं था ठीक है पढ़ा नहीं सायत हाँ यह सबसे अच्छा था सर पढ़ा दी आपको फीज दिया आप पढ़ाईए गुट तो मैं पढ़ा रहा हूँ हाँ जी मैं पढ़ाऊंगा आप टेंशन मतलें सवाल सुनना ध्यान से बहुत एजी टॉपिक है और यकीन मानो एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अब जो पढ़ने वाले होए क्या यह सिलेबस पहले सीए फाइनल में था यह जो चैप्टर है क्या यह चैप्टर पहले था सर सीए फाइनल में यस अभी नहीं था और मैंने पढ़ाया है सीए फाइनल में यह एक जमाने पहले था उस समय S.F.M. ही नाम था क्यापिटल बजटिंग था और आपको यकीन नहीं होगा C.A. Inter में जो कैपिटल बजटिंग आपने पढ़ा है ना एक एक कोश्चन देखा है मैंने C.A. Inter में जो कैपिटल बजटिंग पढ़ा हुआ है उससे कई गुना ज़्यादा इजी यहाँ है बिल्कुल सिंपल बिल्कुल सिंपल चैप्ट यहाँ ज़्यादा टेंशन ही नहीं है चलो ध्यान से मेरी बात समझना अभी मैं लिखवा नहीं रहा हूँ बस आपसे कुछ पूछ रहा हूँ आंसर देना कोई लिखेगा नहीं जब मुझे लिखवाना रहेगा मैं लिखवा दूँगा ठीक पैसा समझ सकते हो बिल्कुर इजए है आप यह टेंशन मतलेना कि क्या है आप कव शुरू से लेकि आखरी तक सारी चीजे मैं बढ़ाने वाला हूँ पॉस्ट आ प्रोजेक्ट पॉस्ट आ कितना है पॉस्ट आ प्रोजेक्ट है एक लाक पुर ठीक है सर कोई लिखेगा नहीं बस सुनना है और आंसर देना है हम ना हमारा अनुमान है किया हम किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा है ठीक है सर तर लाइफ कितनी है लाइफ है पासा पासा लाइफ हो गई ठीक है सर तरap क्या कुछ बना रहा हो किया हाँ मैं जिस प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूँ उसमें मैनुफ Again का कर रहा हूं और मैनुफेक्षृक्शरिंग किस चीज का कर रहा हूं कैल्कुलेटर सा बहुत सारे सीव वले बच्चे चैलकुलेटर माँचते, पूछते कि बताओ सर कौनसा वाला कैलकुलेटर बनाता हूँ तो मैं कैलकुलेटर का बिजिनस करने वाला हूँ इसी की manufacturing कर रहा हूँ और मेरा अनुमान है first year, second year, third year fourth year, fifth year में कितने-कितने units बना कर बेचूगे क्या अनुमान है अनुमान है एस्टीमिशन और मेरा अनुमान है कि मैं यहां पाच जार यूनिट्स बना लूँगा पाच जार यूनिट्स बना कर बेज दूँगा और सर यहां कितना यूनिट्स बनाओगे दस जार यूनिट्स बनाओगे इस तरह से काम चलते रहे, यहां तक कोई प्रॉब्लम है, क्या नहीं, ठीक है सर, ठीक, तो, यह कैल्कुलेटर में बना कर बेचने वाला हूँ, ठीक है सर, प्राइस क्या चल रहा, क्या चल रहा होगा अभी इसका मार्केट में प्राइस, कोई बता सकता है, इसका प्राइस क्या चल रहा, कि जो बता दो कितने में करीदा एक अथ कहलेटर कोई ना कोई तो अभी अभी हाल में खरीदा होगा क्या चल रहा है P Engagement आप स्थ टॉर केंड़ी का प्राइस अभी जो चल रहा है कि वो जो सार रुपाय चल रहा दोसण बोलना आसान लगतर prosper 77 भगवान तो मैं खुदी लिख लेता हूं, मैं खुदी लिख लेता हूं, ठीक, 200 रुपए चल रहा है, कैलकुलेटर का प्राइस, ठीक है, ठीक ऐसा, अब मेरा अनुमान देखो, मैं क्या सोच रहा हूं, अराम सोचना, हो गया, हो गया, सबज गया, मैंने गलत कोश्चन पूछ लिया था आप पाच जार कैलकुलेटर इंटू 200 के हिसाब से, तो पहले सल वाओ, कितना सारा है, 200 के हिसाब से, और दूसरे सल पाच जार इंटू 200, और दस जार इंटू 200, इस तरह से मैंने अनुमान लगाया, कि पहले सल कितने की बिकरी होगी, दूसरे सल कितने की बिकरी होगी, तीसे सल कितने का sales होगा चोहते साल कितने का sales होगा और मैं अनुमान लगाए जा रहा हूँ यहां तक ठीक है पर एक चीज तो मैं भूली गया वह है inflation यह जो price है यह जो price है जो 200 रुपय है यह तो मैंने आज के purchasing power के सबसे अनुमान लगा है मैंने आज के rate को base लिए आज के rate को लेकिन एक चीज और है ना यार inflation उसको कैसे भूल सकता हूँ it means यह जो है यह आज का के आज के हिसाब से आज के purchasing power के हिसाब से cash flow है जबकि जरूरी नहीं है कि जो calculator आज 200 रुपय का है वो एक साल बाद भी मुझे 200 रुपय का मिलेगा हो सकता inflation है इसमें हो सकता महगा हो जाए हाँ सर और मेरा कहना है कि inflation है मान लो 10% per annum inflation है 10% per annum तो 200 plus 10% बताओ एक साल बाद कितने का पढ़ेगा यह calculator सर बेच चोगे तो कितने का भिकेगा अगर मैं कहूं अब भी इस cash flow को देख रहा हूं 5000 इंटू 200 5000 इंटू 200 तो कितना हो गया 10 लक पर inflation है मान लो 10% inflation है 10% तो फिर एक साल बाद का cash flow आएगा 5000 इंटू 220 तो सरी आगया 11 लक inflation को आप कैसे भूल सकते हैं आपका जो अनुमान था आप जो rate ने का अभी तक जो काम हो रहा था सर अभी तक जो काम हो रहा था capital बश्टिंग में जो भी कर रहे थे हम inflation को consider नहीं कर रहे थे लेकिन अब अगर inflation दिया है तो inflation को consider तो करना पड़ेगा ये कब का प्राइज है बता सकता है कोई ये 10 लाख रुपए ये कब आने वाला है आज आने वाला है कि एक सल बाद आने वाला है सोच समझ के बोलना ये जो 10 लाख रुपए हैं ये आज आने वाला है कि एक सल बाद आने वाला है ये जो 10 लाख रुपए है ये आज आने वला है कि एक सल बाद आने वला जवाब नहीं दोगे मैं आगे नहीं बढ़ूँगा एक सल बाद बिल्गों सही आज नहीं आने वला है बेस आज कल ये एक सल बाद आने वला 100% सही ये भी एक सल बाद आने वला ये भी एकसल बाद आने वाला बस यही सुनना चाहता था जब भी केगा जब भी केगा मतलब एकसल बाद और ये पैसा भी एकसल बाद ही आने वाला मैं ये नहीं बोल रहूं कि ये आ जाने वाला है ये भी एक सल बाद आने वाला ये भी एक सल बाद आने वाला है पर इसमें इंफलेशन नहीं है और इसमें इंफलेशन को consider कर लिया है तो सर इसका नाम क्या है नाम करन तो करना पड़ेगा भाई यस इसका नाम है जिसमें इंफलेशन नहीं होता है उसको क्या बोलते उसको बो और जिसमें inflation को consider कर लिया जाता है, उसका नाम क्या है, उसको बोला जाता है nominal cash flows, दो cash flow है, एक real cash flow और एक nominal cash flow, real cash flow का मतलब without inflation, और nominal cash flow का मतलब inflation को consider करके कितना cash flow आएगा, मुझे ना इतना आसान topic है, बस मुझे दो चीज़े का कुछ नहीं है यार, इसमें तो कोई CFAT भी नहीं निकालना है, इतना आसान topic है, इसमें बस ये काम करना है, कि सर आपको क्या दे देगा, आपको real cash flow दे देगा, और inflation का rate दे देगा, और कहें चलो nominal cash flow निकाल कर बताओ, ये बगवान कोई नहीं निकाल सकता, अराम से काम हो सकता, और एक होता है, real cash flow, मुझे दो चीज़े समझानी है, एक समझाना real cash flow और nominal cash flow, और एक समझाना real discounting rate और nominal discounting rate और हमारा inflation खतम, और कुछ ज़्यादा करना नहीं है, ठीक है, और फिर मैं इसके concept पे चलूँगा, पहला काम होगा calculation, फिर होगा concept, तो पहला लिखने जा रहे हैं, अब, सबसे पहले calculation वाली बात करेंगे, पहले concept वानी है, calculation, एक बार calculation समझ में आ गया है, तो concepts automatic फिर हम लेते हुए चलेंगे, तो पहला part, पहला काम आज क्या करना है, calculation of calculation of nominal cash flow from real cash flow nominal cash flow, now nominal cash flow मतलब इसको क्या बोलना है, इसमें inflation है, inflation को consider कर लिया है कि नहीं कर लिया, तर कर लिया है, तो nominal cash flow, it means, मैं यहाँ लिखवा दे रहा हूँ, after, considering inflation, after recognition, inflation, inflation को consider करने के बाद, including inflation, सबसे अच्छा, और तूसरा क्या, real cash flow, without inflation, inflation, इसका एक formula है, लेकिन formula हमको यूज नहीं होगा, पर क्योंकि किताबों में formula लिखा हुआ है, आपके study matter में formula लिखा हुआ है, इसलिए मैं लिखवा रहा हूँ, हलाकि उस formula का हम यूज नहीं करेंगे, common sense है यार, अगर मैं कहता हूँ यार, बताना, पचास रुपए था, पचास रुपए नहीं था, कितना था, 200 रुपए था, calculator का price, आज का, मैं कहता हूँ यार, 10% inflation जोड़ना है, तो बताओ, एक तलबत price क्या होगा, आप ही ने बताया 220, आप ही ने बताया 220, ठीक है सर, फिर से problem आ रही है, पर चलो ठीक है, 200 plus 10%, 220, अच्छा, मैं कहता हूँ, दो साल बात क्या होगा, तो दो साल बात भी बता सकते हूँ, ऐसा कुछ है नहीं, तो, तो, formula, मैं फिर से बोल रहा हूँ, इस formula का use मैं नहीं करूँगा, मैं नहीं करूँगा formula का use, तब formula क्या है, formula है, nominal cash flow, is equal to, real cash flow, 1 plus i to the power n, क्या किसी को explain करने की जरूरत है, कि ये बात समझ में आ चुकी है, ये formula क्या मुझे explain करना चाहिए, सोच समझ के बोलना, मुझे नहीं लगता कि इस formula के लिए मेरी जरूरत पड़ेगी, या future में हम कभी इस formula को use भी करेंगे, जरूरत ही नहीं है, यार 200 में 10% बढ़ाना है, तो 220, 200 में 10% दो साल बढ़ाना है, तो मुझे नहीं लगता कि इसको क्या explain करूँ, ये तो बच्च वाला काम है, ठीक, आज का काम क्या हो, तर काम के लिए भी टाइम बच्चा है, हाँ जितना भी टाइम है, आज का काम क्या होगा सुनोंगे, मैं एक simple सा example दूँगा, कोशिश ये रहेगी कि मैं आपसे गलती करवा दूँ, और आज का target मेरा यही है, मैं आपसे गलती करवाओंगा, दो example लिखूँगा, कहीं और कुछ कहीं कहां गलती करवाने वाला हूँ, सुनो, मैं आपसे गलती करवाने वाला हूँ, कहां, मैं आपसे सिप real cash flow से nominal cash flow में निकालते निकलवाते गलती करवा दूँगा, यह मेरा target है, और challenge है आपके लिए, आप बना कर बताना, तो अभी क्या पढ़ रहा है, हम कुछ नहीं पढ़ रहा है, हम सिप real से nominal निकालने की कोशिश कर रहा है, ठीक है जी, ठीक है सर, तो चलो हो जाए challenge, दिख लिया है ना आप लोगों ने, yes, Example No. 1, देखते हैं, नसीदा, देखते, Example No. 1, Selling Price Per Unit, Rs. 50, Units, अगर मैंने लिखा Selling Price Per Unit, मतलब आप यह समझना कि इसमें, इन्फुरेशन को consider नहीं किया गया है, ठीक है, अच्छा, ठीक है, ठीक है, थैंक यू, Selling Price Per Unit है, 50, एर और यूनिट्स, ज्यादा बड़ा नहीं दूँगा, Example क्योंकि हमारे पास समय भी नहीं है, 1, 2, 3, तीन सा, एक हजार यूनिट्स, एक हजार यूनिट्स और एक हजार यूनिट्स और एक हजार यूनिट्स, दूसरे साल भी एक हजार यूनिट्स, तीसरे साल भी एक हजार यूनिट्स, ठीक है, अगर उसी साब से सेल्स बोलोगे, तो 50 इंटू एक हजार, 50 रुपए एक यूनिट्स का इंटू एक हजार, अगर मैं रियल की बात करों, तो रियर हर साल कितना कितना आएगा वो आपको पता है और मैं sales कोई cash flow मान रहा हूँ क्योंकि बड़ा question मुझे नहीं करवाना मुझे concept भी कुछ तर inflation का rate बुलिए 10% पर रहे न calculate real cash flow and nominal cash flow total दो ही example करवोंगा बस उसके अलावा नहीं करवाने वाल दूसरा example भर समाल होगे तो मेरा target खतम हो जाएगा आज का real cash flow और nominal cash flow selling price को मैं sales को cash flow बोल रहा हूँ अभी क्योंकि बड़ा question करवाने का समय नहीं टाइम ज्यादा चला जाएगा तो सर सबसे पहले हम काम करें real cash flow first year, second year, third year real cash flow कितना आएगा सर एक हजार इंटू पचास तो कितना कितना आएगा सर पचास हजार second year का भी कितना आएगा पचास हजार और third year का भी कितना आएगा पचास हजार कोई दिकत नहीं सर दूसरा हमको क्या नहीं का inflation को add करके nominal cash flow year और cash flow मुझे अलग-अलग year का अलग-अलग चाहिए मुझे टोटल नहीं चाहिए हड साल का मुझे अलग-अलग चाहिए तो मुझे first year का nominal cash flow सर शिक्स-जिक्स-च्स-जिक्स-पाइफ-फाइफ-जीरो शिक्स-फाइफ-फाइफ-जिरो बेल्गो सहीं इस रशे हैं बनाया कैसे इस question को, सर्स क्या बनाना, इसमें बनाने वाली क्या बात है, हमने सीधा लिया 50,000, प्लस 10% किया, तो यह आगए 60,500, और प्लस 10% किया, तो यह आगए 60,500, प्लस 10% किया, तो यह आगए 66,000, पास सो पचास, इतना simple सा question था, दिक्कत क्या थी, हमको नहीं लगता कि हमें से, आप यह बोल रहा है, हमको नहीं लगता कि हमें से किसी एक ने भी यह गलती किया होगा, बिल्कु सही, और मैंने कहा कि मैं अभी गलती करवा नहीं रहा हूँ, मैं आपको second example में गलती करवाँगा, और यह हमारी class का रहा last example, तो समझ के करना, last example कर जा रहा है इसके बाद class over करेंगे books की जरूरत पड़ेगी कल तो कल books लेकर तयार रहना कल books की जरूरत पड़ेगी क्योंकि कल हम बड़े सारे questions करने वाला है inflation याद रखना CA final start हो चुका है यह सब CA final में real हो गया है nominal होगा है बिलकुल सहीं सभी कहां से सहीं है अब example number 2 मैंने कहा था दो ही example करूँगा तयार रहे हैं यस example number 2 here or real cash flow 1,2,3 60,000 70,000 or 50,000 inflation rate 5% पर है न और मुझे nominal cash flow चाहिए हर साल का हर साल का nominal cash flow चाहिए तो समझ के answer देना जाते जाते गलती मत करना कम से wait कर रहा हूँ आप लोगों का मुझे चाहिए inflation को consider करके nominal cash flow अराम से जवब दी न पहले साल का answer बता दिया गया और पहले साल का answer बताया गया 63,000 second year का answer पहले साल का answer सभी लोगों का सही है 63,000 challenge वाली बात है second year का answer क्या एक प्रशान्त वेजिन्ती 7,7,6 अच्छा आंस का answer आया है तीनों का बताया है उन्होंने खीक खीक सभी लोग मैं आपको बेकार में ये समझ रहा था साक्ची मैं आपसे बात करूँगा तनिस्क का ताही है 7,7,1,7,5 7,7,7,1,7,5 बहुत सारी लोगों अब देखो कि गलती क्या होती है अब समझना गलती क्या होती है ताथ हजार में 5% एट कर दिया कोई समस्या ने है अब 70,000 प्लस 5% तो कुछ बच्चे 73,500 बताते हैं सुनना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूँ कि गलती क्या हो सकती है गलती ये हो सकती है कुछ बच्चे 70,000 में 5% एक ही बार एट करते हैं जो की गलत है कुछ बच्चे ऐसे भी करते हैं क्योंकि पिछला एक्जामपल याद है इसी में एट कर देते हैं वो क्या कर देते हैं 63,000 प्लस 5% 66150 कुछ बच्चे सुनो मैं आपको बता रहा हूँ क्या क्या गलती हो सकती एक गलती ये हो सकती कि इसी में 5% एट कर रहा है क्यों भाई क्योंकि सर्फ पिछला एक्जामपल हमको याद था ये गलती हो सकती इससे तो हमको मतलब लही है सेकंड येर का कैस्ट प्लो तो ये है अब दूसरी गलती क्या हो सकती है कि 70,000 प्लस 5% कुछ बच्चे इसमें सिर्फ एक ही बार 5% एट करते वो भी गलत है वो भी गलत है क्योंकि पिछले एक्जामपल में इसमें भी आपने दो बार एट किया था हाँ सर्याद है इट मेंस सेकंड येर का आंसर आएगा 70,000 प्लस 5% प्लस 5% ये आंसर आएगा 7,7,1,7,5 और सर्याश्ट येर का आंसर क्या आएगा 50,000 प्लस 5% प्लस 5% प्लस 5% लाश्ट का आएगा 5,7,8,8,1 फ्रैक्शन इग्नोर कर दिए हाँ जी मैं इतना में करवाया हूँ न इन्फलेशन मुझे मालूम है जब पेपर शेक करता हूँ न आपको भी यकिन नहीं होता कि हमसे ऐसी गलती हो जाती है हो जाती है इसलिए ध्यान रखना ये एक्जांपल में ने जानबुश की कर रहा है ये कल आने वाला है कि हाँ जी आप ही के स्टेडी मैट का कोश्चन करने करवाने वाला हूँ कल में और उसमें ये गलती है आप से हो सकती है बस इन सब चीजों का ध्यान देना तो क्लास हम ओवर कर रहा है सीए फाइनल का हमारा स्टार्ट हो चुका है अगर देखोगे तो इन्फलेशन जब आप वैसे तो इस्टेडी मैट पढ़ा हूँ जो आपके स्टेडी मैट उसी सिक्वेंस में चलेगे हम लोग हलाकि मेरी बुक में ये जो इन्फलेशन के कोश्चन है लास्ट में दिये रहे हैं क्योंकि लास्ट में दिया है पर मुझे समय मुझे मालूम नहीं था अपको वुक्स ठीक है थैंकिसो मच बइबाई कल ये थोड़ा सा देखकर आना क्या देखकर आओगे कि रियल कैश्टो से नॉमिनल कैश्टो कैसे निकाला जाता बहुत ज़्यादा मुस्किल नहीं है वैसे थैंकिसो मच बइबाई